हाय फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे इस channel पर स्वागत है और हम स्टडी कर रहे हैं TRANSFORMATION OF SENTENCES कि सेंटेंसेज का TRANSFORMATION किस प्रकार से किया जाता है। TRANSFORMATION का मतलब होता है एक ग्रामेटिकल फॉर्म से सेंटेंस को दूसरे ग्रामेटिकल फॉर्म में इस प्रकार से बदलना कि उसके मीनिंग में कोई परिवर्तन ना हो, केवल सेंटेंस के पैटर्न में, स्ट्रक्चर में चेंज होता है, उसके मीनिंग में कोई चेंज नहीं होता है। और हमारा जो topic चल रहा है वो ये है INTERCHANGE OF DEGREE OF COMPARISON। और डिग्री के थ्री टाइप होते हैं, POSITIVE DEGREE, COMPARATIVE DEGREE and SUPERLATIVE DEGREE। इन तीनों पर मैंने पहले ही वीडियो अपलोड किया हुआ है, अगर आप चाहे तो देख सकते हैं ताकि ये topic और भी आसान हो जाएगा। तो आज का हमारा topic है कि POSITIVE DEGREE को किस प्रकार से SUPERLATIVE DEGREE और COMPARATIVE DEGREE में चेंज करेंगे, या POSITIVE DEGREE का हम किस प्रकार से SUPERLATIVE DEGREE और COMPARATIVE DEGREE में TRANSFORMATION करेंगे। तो यहाँ पे पार्ट ए है हमारा, जब POSITIVE DEGREE का सेंटेंस इस प्रकार से हो, जैसे नो अदर, फिर सिंगुलर नाउन, फिर सिंगुलर वर्ब, इसके बाद सो या एज, फिर POSITIVE DEGREE, फिर एज, फिर नाउन या प्रोनाउन। या फिर इस प्रकार से भी हो सकता है कि नो अदर, इसके बाद सिंगुलर नाउन, फिर यदि सेंटेंस में ऑफ या इनके बाद अदर वर्ड दिया है तो वो यूज करेंगे, फिर सिंगुलर वर्ब, फिर सो या एज, फिर POSITIVE DEGREE, फिर एज, फिर नाउन या प्रोनाउन। तो जब POSITIVE DEGREE का पैटर्न अभी मैंने बताया उस प्रकार से हो, तो फिर इसमें फर्स्ट है कि POSITIVE से SUPERLATIVE DEGREE में बदलने का तरीका क्या होगा, POSITIVE DEGREE से SUPERLATIVE DEGREE में बदलने का पैटर्न क्या होगा। तो इसके कुछ स्टेप है, कुछ रूल्स है, वो हमें ध्यान रखने हैं कि POSITIVE DEGREE के ऑब्जेक्ट को SUPERLATIVE DEGREE में सब्जेक्ट की जगह लिखेंगे। इसके बाद हम सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब का यूज करेंगे। इसके बाद फिर हम POSITIVE DEGREE के सेंटेंस से हम नो अदर, सो एज या एज एज को हम हटा देंगे। फिर POSITIVE DEGREE के एडजेक्टिव को SUPERLATIVE DEGREE के एडजेक्टिव में चेंज कर देंगे और इससे पहले हम दी का यूज करेंगे। फिर SUPERLATIVE DEGREE के बाद सिंगुलर नाउन का यूज करेंगे और अंत में यदि सेंटेंस में ऑफ या इनके बाद अदर वर्ड दिया है तो उसे यूज करेंगे, यदि नहीं दिया है तो फिर हम नहीं लिखेंगे। तो ये कुछ रूल्स है, आपको फॉलो करना है। जब अभी मैंने बताया उस पैटर्न में जब POSITIVE DEGREE का पैटर्न हो तो फिर हम उसे SUPERLATIVE DEGREE में किस प्रकार से TRANSFORMATION करेंगे।
तो चलिए example लेते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा कि राजस्थान में अन्य कोई शहर उतना सुंदर नहीं है जितना कि जयपुर। ये सेंटेंस हमारा POSITIVE DEGREE का है, जो कि अभी मैंने पैटर्न बताया उस पर आधारित है। जैसे नो अदर, इसके बाद सिंगुलर नाउन, फिर ऑफ या इनके बाद अदर वर्ड्स, तो यहाँ इन राजस्थान दिया हुआ है, फिर सिंगुलर वर्ब, फिर सो या एज, फिर POSITIVE DEGREE, इसके बाद एज, ठीक है। तो no other city in Rajasthan is so या एज ब्यूटीफुल एज जयपुर। इसे हम SUPERLATIVE DEGREE में किस प्रकार से TRANSFORMATION करेंगे। सबसे पहले मैंने बताया कि POSITIVE DEGREE के ऑब्जेक्ट को हम SUPERLATIVE DEGREE में सब्जेक्ट की जगह रखेंगे, तो जयपुर रख दिया। इसके बाद फिर वर्ब का यूज करेंगे इज, और फिर यहाँ पर हम नो अदर सो एज या एज एज को यहाँ से हटा देंगे और POSITIVE DEGREE को हम कन्वर्ट कर देंगे SUPERLATIVE DEGREE में, और उससे पहले हम दी का यूज करेंगे, तो दी और फिर मोस्ट ब्यूटीफुल ये हो गई SUPERLATIVE DEGREE। इसके बाद सिंगुलर नाउन का यूज करेंगे सिटी, ठीक है, ये सिटी, और फिर जो अदर वर्ड है इन राजस्थान वो हम लिख देंगे, तो सेंटेंस बन जाएगा Jaipur is the most beautiful city in Rajasthan. अब ये ट्रांसफॉर्म हो गया SUPERLATIVE DEGREE में, तो इसका अर्थ ये हुआ कि जयपुर राजस्थान में सबसे सुंदर शहर है। और POSITIVE DEGREE में हमारा क्या था कि राजस्थान में अन्य कोई शहर उतना सुंदर नहीं है जितना कि जयपुर, इसका मतलब जयपुर सबसे सुंदर शहर है। तो यहाँ पे देखिए सेंटेंस में यहाँ इसके मीनिंग में कोई चेंज नहीं है, यानी मीनिंग वैसे की वैसे है इसका, लेकिन इसके पैटर्न में, इसके स्ट्रक्चर में, ग्रामेटिकल फॉर्म में जो है चेंज हुआ है। और भी example लें, no other city in India is so या एज गुड एज मुंबई, तो Mumbai is the best city in India. No other girl in the class is as या सो ब्यूटीफुल एज नीतू, तो Neetu is the most beautiful girl in the class. चलिए एक और example ले लेते हैं। No other king of India was so या एज ग्रेट एज अशोक, तो Ashoka was the greatest king of India. इसमें दूसरा है कि POSITIVE DEGREE से COMPARATIVE DEGREE में बदलने का तरीका। जब हमारा पैटर्न अभी मैंने बताया उसके अनुसार हो तो फिर POSITIVE DEGREE से हम COMPARATIVE DEGREE में किस प्रकार से चेंज करेंगे, तो उसके कुछ स्टेप है आपको ध्यान रखने हैं। सबसे पहले हम POSITIVE DEGREE के ऑब्जेक्ट को COMPARATIVE DEGREE में सब्जेक्ट की जगह लिखेंगे।
इसके बाद हम वर्ब का यूज करेंगे, फिर नो अदर, सो एज या एज एज को हटा देंगे और इसके बाद POSITIVE DEGREE के एडजेक्टिव को COMPARATIVE DEGREE के एडजेक्टिव में बदल कर लिखेंगे और फिर देन का यूज करेंगे और देन के बाद हम any other plus singular noun या फिर all other plus plural noun का यूज करेंगे। और अंत में यदि सेंटेंस में ऑफ या इनके बाद अदर वर्ड दिया हुआ है तो उसे यूज करेंगे, यदि नहीं दिया है तो नहीं लिखेंगे। चलिए example लेते हैं। राजस्थान में अन्य कोई शहर उतना सुंदर नहीं है जितना कि जयपुर। तो ये सेंटेंस हमारा POSITIVE DEGREE का है और जो पैटर्न हमने बताया उसी के अनुसार है। तो no other city in Rajasthan is so या एज ब्यूटीफुल एज जयपुर। अब इसे हम किस प्रकार से COMPARATIVE DEGREE में TRANSFORMATION करेंगे। सबसे पहले POSITIVE DEGREE के ऑब्जेक्ट को हम COMPARATIVE DEGREE में सब्जेक्ट की जगह लिखेंगे। इसके बाद वर्ब का यूज करेंगे और फिर हम नो अदर, सो एज या एज एज को हटा देंगे यहाँ से और इसके बाद COMPARATIVE DEGREE को, मतलब ये जो POSITIVE DEGREE इसको चेंज कर देंगे हम COMPARATIVE DEGREE में, तो ब्यूटीफुल का हो जाएगा मोर ब्यूटीफुल। इसके बाद देन का यूज करेंगे, ठीक है, और इसके बाद देन के बाद हम any other plus singular noun का यूज करेंगे और फिर अदर वर्ड इन राजस्थान, तो हो जाएगा Jaipur is more beautiful than any other city in Rajasthan. या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, मैंने कहा यदि एनी अदर का यूज करेंगे तो सिंगुलर नाउन का यूज होगा और यदि ऑल अदर का यूज करेंगे तो यहाँ प्लूरल नाउन का यूज होगा। तो ऑल अदर के बाद यहाँ सिटीज लिखेंगे। पैटर्न वही है, केवल यहाँ पर इसका मीनिंग भी वही होगा, सेम होगा, लेकिन अगर हम एनी अदर का यूज कर रहे हैं तो सिंगुलर नाउन और यदि ऑल अदर का यूज कर रहे हैं तो प्लूरल नाउन। तो Jaipur is the more beautiful than all other cities in Rajasthan. तो इसका अर्थ क्या हुआ कि जयपुर राजस्थान में अन्य शहरों से अधिक सुंदर है। इन दोनों का यही मीनिंग होगा कि जयपुर राजस्थान में अन्य शहरों से अधिक सुंदर है, ठीक है। और यहाँ इसका मीनिंग क्या था कि राजस्थान में अन्य कोई शहर उतना सुंदर नहीं है जितना कि जयपुर। तो बात वही है, केवल कहने का तरीका बदल गया है। तो यहाँ सेंटेंस के पैटर्न में तो चेंज हो रहा है, लेकिन इसके मीनिंग में कोई चेंज नहीं हो रहा है। तो हमने अब इस POSITIVE DEGREE के सेंटेंस को हमने TRANSFORMATION कर दिया COMPARATIVE DEGREE के सेंटेंस में।
एक और example लें, no other city in India is so या एज गुड एज मुंबई। तो हम इसे COMPARATIVE DEGREE में इस प्रकार से TRANSFORMATION कर देंगे कि Mumbai is better than any other city in India, या फिर Mumbai is better than all other cities in India. ये यहाँ ध्यान रखना है, अगर एनी अदर का यूज कर रहे हैं तो सिंगुलर नाउन होगा, और यदि ऑल अदर का यूज कर रहे हैं तो यहाँ प्लूरल नाउन होगा सिटीज। चलिए एक और example ले लेते हैं। No other king of India was so या एज ग्रेट एज अशोका। तो ये POSITIVE DEGREE का है, इसको हम TRANSFORMATION करेंगे COMPARATIVE DEGREE में, तो इस प्रकार से लिखेंगे Ashoka was greater than any other king of India, या फिर Ashoka was greater than all other kings of India. तो इन दोनों में से हम किसी भी प्रकार से लिख सकते हैं, केवल चे-, अंतर क्या है, एनी अदर के बाद हम सिंगुलर नाउन का यूज करेंगे और ऑल अदर के बाद हम प्लूरल नाउन का यूज करेंगे। तो चलिए अभी हमने जो डिस्कस किया उसकी समरी देख लेते हैं एक बार कि किस प्रकार से हमने, जब हमारा पैटर्न मैंने जो बताया उस प्रकार से हो POSITIVE DEGREE का, तो किस प्रकार से हम उसे COMPARATIVE DEGREE में और SUPERLATIVE DEGREE में TRANSFORMATION करेंगे, लेकिन उसके अर्थ में यानी मीनिंग में कोई चेंज नहीं होता, केवल पैटर्न में चेंज होता है। जैसे कोई भी दूसरा देश अमेरिका जितना अमीर नहीं है, तो no other country is as या सो रिच एज अमेरिका। ये POSITIVE DEGREE का था हमारा सेंटेंस। तो हम इसे ट्रांसफॉर्म करेंगे पहले COMPARATIVE DEGREE में कि अमेरिका दूसरे किसी भी देश से अधिक अमीर है, तो America is richer than any other country, या फिर हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं कि America is richer than all other countries. तो यहाँ एनी अदर का यूज करेंगे तो सिंगुलर नाउन और ऑल अदर का यूज करेंगे तो प्लूरल नाउन। इसे हम POSITIVE DEGREE को SUPERLATIVE DEGREE में किस प्रकार TRANSFORMATION करेंगे कि अमेरिका सबसे अमीर देश है, तो America is the richest country. यहाँ पे देखिए POSITIVE DEGREE में, COMPARATIVE DEGREE और SUPERLATIVE DEGREE तीनों में यहाँ पे सेंटेंस के पैटर्न में चेंज हो रहा है, लेकिन मीनिंग में कोई चेंज नहीं, क्योंकि कोई भी दूसरा देश अमेरिका जितना अमीर नहीं है। या हम कहें कि अमेरिका दूसरे किसी भी देश से अधिक अमीर है, या फिर कहें अमेरिका सबसे अमीर देश है। तो यहाँ सेंस एक ही आ रहा है, मतलब मीनिंग में यहाँ कोई चेंज नहीं है। चेंज किसमें है? सेंटेंस के पैटर्न में। तो इस प्रकार हमने POSITIVE DEGREE को COMPARATIVE DEGREE और SUPERLATIVE DEGREE में TRANSFORMATION कर दिया है।
नेक्स्ट है हमारा पार्ट बी। जब POSITIVE DEGREE का सेंटेंस इस प्रकार से हो, जैसे वेरी फ्यू, इसके बाद प्लूरल नाउन, फिर प्लूरल वर्ब, फिर सो या एज, फिर POSITIVE DEGREE, फिर एज, इसके बाद ऑब्जेक्ट यानी नाउन या प्रोनाउन। या फिर ऐसे भी हो सकता है very few plus plural noun, इसके बाद ऑफ या इनके बाद अदर वर्ड्स, फिर प्लूरल वर्ब, इसके बाद सो या एज, फिर POSITIVE DEGREE, इसके बाद एज, फिर ऑब्जेक्ट मतलब नाउन या प्रोनाउन। तो दोनों में से किसी भी प्रकार से पैटर्न हो सकता है। तो जब हमने बताया अभी, जब पैटर्न इस प्रकार से हो POSITIVE DEGREE का, तो फिर POSITIVE DEGREE से SUPERLATIVE DEGREE में बदलने का तरीका क्या होगा? तो उसके लिए वही कुछ स्टेप है, कुछ रूल्स है, आपको ध्यान रखना है। POSITIVE DEGREE के ऑब्जेक्ट को SUPERLATIVE DEGREE में सब्जेक्ट की जगह लिखेंगे, इसके बाद हम वर्ब का यूज करेंगे और वेरी फ्यू, सो एज या एज एज को हम सेंटेंस से हटा देंगे। इसके बाद one of the plus SUPERLATIVE DEGREE का यूज करेंगे और इसके बाद प्लूरल नाउन का यूज करेंगे। और यदि सेंटेंस में अंत में ऑफ या इन प्लस अदर वर्ड का यूज करेंगे, यदि सेंटेंस में दिया हुआ है तो, नहीं दिया है तो नहीं करेंगे। चलिए example लेते हैं, क्लियर हो जाएगा। बहुत ही कम लड़के उतने तेज है या उतने बुद्धिमान हैं जितना कि मुकेश। तो very few boys are so या एज इंटेलिजेंट एज मुकेश। ये हमारा सेंटेंस अभी जो हमने पैटर्न बताया उसके अकॉर्डिंग है। अब इसे हम किसमें TRANSFORMATION करेंगे? SUPERLATIVE DEGREE में, और ये किसका है? POSITIVE DEGREE का। तो जो रूल्स हमने बताए उन्हें हमें फॉलो करना है, ठीक है। सबसे पहले हम POSITIVE DEGREE के ऑब्जेक्ट को हम SUPERLATIVE DEGREE में सब्जेक्ट की जगह लिख देंगे मुकेश। इसके बाद वर्ब का यूज करेंगे और फिर हम वेरी फ्यू, सो एज या एज एज को हटा देंगे और इसके बाद हम यूज करेंगे वन ऑफ दी। इसके बाद यहाँ POSITIVE DEGREE को हम चेंज करेंगे SUPERLATIVE DEGREE में, तो मोस्ट इंटेलिजेंट, और इसके बाद हम यूज करेंगे प्लूरल नाउन का। तो मुकेश सबसे बुद्धिमान लड़कों में से एक है, या फिर हम कहें बहुत ही कम लड़के उतने बुद्धिमान हैं जितना कि मुकेश। तो यहाँ पे देखिए मीनिंग में कोई चेंज नहीं हो रहा है, केवल सेंटेंस के पैटर्न में चेंज हो रहा है। तो ये अब TRANSFORMATION हो गया किसमें? SUPERLATIVE DEGREE में POSITIVE DEGREE से। चलिए और example देखें। Very few kings were so या एज ग्रेट एज अकबर। तो Akbar was one of the greatest kings.
Very few cities in England are as या सो बिजी एज पेरिस। तो Paris is one of the busiest city in England. Second है POSITIVE DEGREE से COMPARATIVE DEGREE में बदलने का तरीका, और पैटर्न कौन सा था हमारा, वेरी फ्यू वाला। ठीक है, तो किस प्रकार हम POSITIVE DEGREE से उसे COMPARATIVE DEGREE में चेंज करेंगे, तो वही कुछ रूल्स आपको ध्यान रखने हैं। POSITIVE DEGREE के ऑब्जेक्ट को COMPARATIVE DEGREE में सब्जेक्ट की जगह लिखेंगे, इसके बाद हम वर्ब का यूज करेंगे, फिर वेरी फ्यू, सो एज या एज एज को हम हटा देंगे और POSITIVE DEGREE के एडजेक्टिव को COMPARATIVE DEGREE के एडजेक्टिव में बदल कर लिखेंगे। इसके बाद हम देन का यूज करेंगे और फिर most other plus plural noun का यूज करेंगे। मोस्ट अदर की जगह हम मैनी अदर का भी यूज कर सकते हैं और अंत में of in plus other word का यूज करेंगे यदि सेंटेंस में दिया हुआ है तो, यदि नहीं दिया है तो फिर नहीं करेंगे। बहुत ही कम लड़के उतने बुद्धिमान हैं जितना कि मुकेश। ये सेंटेंस हमारा था POSITIVE DEGREE का। तो very few boys are so या एज इंटेलिजेंट एज मुकेश। अब हम इसे किसमें चेंज करेंगे, COMPARATIVE DEGREE में। तो रूल्स क्या, सबसे पहले हम POSITIVE DEGREE के ऑब्जेक्ट को हम COMPARATIVE DEGREE में सब्जेक्ट की जगह लिखेंगे, इसके बाद वर्ब, फिर वेरी फ्यू, सो एज या एज एज को हम हटा देंगे और इसके बाद यहाँ पे देखिए POSITIVE DEGREE के एडजेक्टिव को हम COMPARATIVE DEGREE के एडजेक्टिव में चेंज कर देंगे। तो इंटेलिजेंट का हो जाएगा मोर इंटेलिजेंट। इसके बाद देन का यूज करेंगे, फिर मोस्ट अदर या मैनी अदर का यूज करेंगे और फिर प्लूरल नाउन। तो ये हो गया Mukesh is more intelligent than most other boys. इसका मतलब हुआ मुकेश अधिकांश अन्य लड़कों से अधिक बुद्धिमान है। और POSITIVE DEGREE का मीनिंग क्या था कि बहुत ही कम लड़के उतने बुद्धिमान हैं जितना कि मुकेश। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे मीनिंग में कोई चेंज नहीं है, केवल चेंज किसमें है, सेंटेंस के पैटर्न में। तो अब हमने इस POSITIVE DEGREE के सेंटेंस को किसमें TRANSFORMATION कर दिया, COMPARATIVE DEGREE के सेंटेंस में। और example देखें, very few kings were so या एज ग्रेट एज अकबर। अब इसे हम TRANSFORMATION कर देते हैं COMPARATIVE DEGREE में। Akbar was greater than most other kings. Very few cities in England are as या सो बिजी एज पेरिस। तो Paris is busier than most other cities in England.
तो चलिए, अभी हमने वेरी फ्यू वाला पैटर्न देखा था तो उसकी भी समरी देख लेते हैं एक बार ताकि आपको क्लियर हो जाए। जैसे बहुत ही कम या थोड़े ही देश उतने अमीर है जितना कि अमेरिका, या हम कहें बहुत कम या थोड़े देश अमेरिका जितने अमीर हैं। तो ये POSITIVE DEGREE का सेंटेंस था, very few countries are so या एज रिच एज अमेरिका। इसे अगर हम COMPARATIVE DEGREE में TRANSFORMATION करेंगे तो इस प्रकार लिखेंगे कि अमेरिका दूसरे अधिकांश देशों से अधिक अमीर है, तो America is richer than most other countries. और यदि SUPERLATIVE में इसको TRANSFORMATION करेंगे तो फिर हम लिखेंगे America is one of the richest country, यानी अमेरिका सबसे अमीर देशों में से एक है। तो यहाँ पे देखिए तीनों सेंटेंस को देखिए, बहुत कम या थोड़े देश अमेरिका जितने अमीर हैं, या अमेरिका दूसरे अधिकांश देशों से अधिक अमीर है, या हम कहें अमेरिका सबसे अमीर देशों में से एक है। तो यहाँ पर सेंटेंस के पैटर्न में चेंज हो रहा है, उसके मीनिंग में कोई चेंज नहीं हो रहा है। तो इस प्रकार से हमने आपको बताया कि हम POSITIVE DEGREE से किस प्रकार से SUPERLATIVE DEGREE में और COMPARATIVE DEGREE में TRANSFORMATION करेंगे। और यहाँ पे मैंने दो स्ट्रक्चर के बारे में बताया था, नो अदर वाला और दूसरा वेरी फ्यू वाला। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये topic पसंद आया होगा। मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने साथियों को बताएं और मेरे साथ इंग्लिश एंजॉय करते रहिए। Thank you.